आज के इस सेशन में जैसा कि बहन जी ने बताया, खुशियाँ आपके द्वार का जो ये शिविर है उसके अंतर्गत आज हम तीसरे दिन में प्रवेश कर रहे हैं और तीसरा दिन बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि इसमें जिस विषय के ऊपर हम बात करने वाले हैं वो हमारी लाइफ का प्रैक्टिकल विषय है कि हम आपस में घर परिवार में रहते हुए जहाँ भी हमारे जिन लोगों के साथ भी कोई संबंध हैं, रिश्ते हैं, चाहे वो भाई भाई का रिश्ता है, चाहे पति पत्नी का है, बाप बेटे का है, माँ बेटी का है, हमारे आस पड़ोस वालों के साथ हमारे रिलेशन हैं, प्रोफेशनल रिलेशंस हैं, पर्सनल हैं, बिजनेस रिलेशंस हैं। आदमी अकेला तो रहता नहीं, कहीं ना कहीं किसी ना किसी के साथ उसकी बात होती है, कारोबार होता है, संबंध रिश्ते बनाने पड़ते हैं। लेकिन क्या कारण है, अपने आप से हम पूछें सबसे पहले कि आज हमारे संबंध जितने मधुर होने चाहिए, जितने अच्छे होने चाहिए, जितने सरल होने चाहिए, आज वो उतने नहीं रहे। ऐसी कौन सी बातें हैं जो हमारे रिश्तों में कठिनाइयां पैदा कर रही हैं? इतने सुंदर रिश्ते फिर भी वो उलझते जा रहे हैं। क्यों टकराव होता है? क्यों नहीं निभ रही? क्यों नहीं हम इकट्ठे रह पाते? क्यों नहीं एक दूसरे को समझ पाते? क्या कारण है कि हमारे नज़दीक के लोग, हमारे सबसे प्यारे से प्यारे लोग, वही हमारे लिए प्रॉब्लम बन जाते हैं, वही हमारे लिए सबसे बड़ा दर्द का कारण बन जाते हैं, जिनके लिए बहुत कुछ किया, सर्वस्व कुर्बान किया, प्यार लुटाया, वही हमें दिक्कत पैदा कर देते हैं। पूछें अपने आप से, क्या कारण है कि आज हमारे संबंधों में वो आपसी विश्वास, वो तालमेल, वो स्वभाव संस्कार की एडजस्टमेंट, वो रिस्पेक्ट क्यों नहीं रहा? कौन सी ऐसी बातें हैं जो हमारे रिलेशंस में प्रॉब्लम क्रिएट करती हैं? पूछें अपने आप से और मेरे साथ शेयर भी करें। क्या कारण है, क्यों नहीं हमारी निभ रही, क्यों नहीं तालमेल हो, जब अच्छी तरह से जितना होना चाहिए उतना नहीं हो पाता किसी भी रिलेशन में। बताएंगे आप लोग क्या कारण है, कौन सी ऐसी बात है? और एक बात का ध्यान रखना, यहाँ जितनी भी बातें करनी है अपनी करनी है, दूसरों की नहीं।
अपने को देखना है, अपने बारे में सोचना है कि ऐसी कौन सी गड़बड़ हो रही है, कौन सी कमी रह जाती है जिसके कारण हमारा घर जो आश्रम बनना चाहिए था, जो घर स्वर्ग बनना चाहिए था, घर मंदिर बनना चाहिए था, वो नहीं बन पाता। गृहस्थ को भी आश्रम कहा गया है, वो आश्रम क्यों नहीं बन पाता? कौन सी ऐसी बातें हैं, क्यों टकराव होता है, क्यों संबंध तोड़ने तक की नौबत आ जाती है? बताएं। स्वार्थ की भावना है, अहंकार है, और क्या है? विचारों का मेल नहीं खा रहा, उनके विचार अलग, हमारे अलग, लालच हावी हो गया, पेशेंस की कमी है, और सहन शक्ति भी गायब कर दी हमने। और क्या बताएंगे, पीछे वाले भी बताएं, कहाँ कहाँ गड़बड़ हम कर रहे हैं, जरा सोचो तो सही। ये बड़ा इंपॉर्टेंट आज सेशन होने वाला है, आपके काम का है। आप, हाँ जी, खाने पीने में भी अंतर हो गया है, विचार तो मिल ही नहीं रहे, खाना पीना भी नहीं मिल रहा, और क्या क्या नहीं मिल रहा, अंडरस्टैंडिंग भी नहीं रही, छोटे बड़े का भेद भी खत्म हो गया, और क्या हुआ? ईगो ज्यादा हावी, मैंपन, मेरी बात सही है, मैं सही हूं, मेरी बात मानी जानी चाहिए, मैं मैं मैं। अच्छा, जितने भी आप कारण बता रहे थे, ये बहुत अच्छे आप कारण बता रहे थे, और ये कारण बताते बताते आपके मन में ये विचार जरूर आ रहा होगा, जितनी भी चीजें आपने बताई, कि मेरा वो अगर ये जो प्रॉब्लम है ये उसके अंदर है, अगर वो ठीक हो जाए तो हमारा घर ठीक हो जाएगा, हमारा घर स्वर्ग बन जाएगा। अगर वो अपना ईगो छोड़ दे, वो थोड़ा प्यार से बोले, वो थोड़ा मेरे विचारों को भी सुने, तो हमारी सारी प्रॉब्लम सही हो जाएगी। और हमारा पक्का विश्वास है कि जब तक वो सामने वाला व्यक्ति जो आपके मन में अभी भी आ रहा है, जब तक वो नहीं बदलेगा, तब तक हमारे संबंध ठीक होने वाले नहीं हैं। इसलिए हम पूरी ताकत दिन रात किसमें लगाते हैं? उसी को बदलने के लिए जो दिख रहा है कि ये व्यक्ति अगर ठीक हो जाए। लोग हमारे पास आते हैं कि जी मेरी सास, मेरी बहू, मेरा पति, मेरे बच्चे, मेरी पत्नी, वो क्या करे कि सब ठीक हो जाए। हम उन्हें कहते हैं कि यहाँ दूसरों की बात नहीं करनी है, वो क्या करें वो हमारे कंट्रोल में नहीं है, मुझे क्या करना है वो मेरे कंट्रोल में है। मुझे पूरा का पूरा ध्यान इस बात पे देना है कि मैं क्या कर सकता हूं। लेकिन हम सारी एनर्जी किस में लगाते हैं?
दूसरों के बारे में। मैंने कहा था दूसरों के बारे में नहीं सोचना, दूसरे ठीक हो जाएं, कहीं यहाँ बैठे बैठे भी सोचते रहेंगे। ये जो पॉइंट भाई जी ने बताई ना, ये मेरे वो सुन ले ना तो बिल्कुल सही हो जाएगा काम। ये उनके लिए है, ये भी नहीं सोचना। जो कुछ है आपके लिए दिया जा रहा है, आपके घर वालों के लिए नहीं, आपके मित्र संबंधियों के लिए नहीं, ये आपके लिए पॉइंट्स हैं। ये आपने अपने जीवन में बदलाव लाने के लिए लाने हैं। अगर हम रिश्तों को अच्छा करना चाहते हैं, ठीक करना चाहते हैं, तो सबसे पहले किसे ठीक करना होगा? अपने आप को। लेकिन हम ठीक करते किसको हैं? आप में से कौन-कौन सोचता है कि दूसरा बदल जाए? कौन-कौन ट्राई करता है कि वो सही हो जाए तो सब सही हो जाएगा? कौन-कौन ट्राई करता है? अच्छा, कामयाबी मिलती है माता जी? जिस दिन से आपने बहू को अपने इशारों पे नचाना शुरू किया, क्या वो नाची? क्या वो नाची? अच्छा, जब आप बहू थे तो आप नाचने के लिए तैयार थे? कभी आप सास भी तो बहू थी, तो तब आप चाहते थे कि सास आपके ऊपर हुकूमत करे? तब तो चाहते थे कि अच्छी वाली सास मिले जो मुझे आजादी दे। और अब खुद सास बने हैं तो बहू को गुलाम बना के रखना चाहते हैं। सोचते हैं कि बहू जो मैं कहूँ, मैं अब घर की बॉस, मेरी बात सुनी जानी चाहिए। बहू भी मॉडर्न विचारों की है, वो भी कहती है मैं क्यों सुनूं, इसलिए झगड़ा होता है। अब आपने क्या करना है, कभी भी दूसरे को बदलने की, दूसरे को कंट्रोल करने की कोशिश नहीं करनी है। अगर आप दूसरे के बदलने के बारे में सोचेंगे तो आप सदा इंतजार ही करते रहेंगे, दूसरा बदलने वाला नहीं है। क्यों नहीं बदलने वाला? क्योंकि उसका मूड ही नहीं है बदलने के लिए, वो तैयार ही नहीं है। उसके हिसाब से गलत वो नहीं है, उसे लगता है गलत हम हैं और हमारे हिसाब से गलत वो है। अब हम दो हैं, दो के बीच में एक प्रॉब्लम है, हमें लगता है कि वो उसकी वजह से प्रॉब्लम आ रही है, उसे लगता है मेरी वजह से प्रॉब्लम आ रही है, इसलिए मैं सोचता हूं कि वो बदल जाए और वो सोचता है कि मैं बदल जाऊं। दोनों में से एक भी बदलने की कोशिश नहीं करता, इसलिए बात वहीं की वहीं रह जाती है। और जितना आप दूसरे को बदलने के बारे में सोचेंगे, जितना आप पॉजेसिव होएंगे, कंट्रोल करेंगे दूसरे को, उतना वो व्यक्ति आपसे दूर भागेगा।
ये नियम है। और आपका रिश्ता बड़ा अच्छा जो है वो कमजोर होता जाएगा। हम किसी को बदलने के लिए यहाँ नहीं आए हैं। दूसरे को बदलने की सलाह देने के बजाय, राय देने के बजाय, उसे हमारे राय की जरूरत नहीं है, हमारी सलाह की जरूरत नहीं है, उसे ताकत की जरूरत है। वो कमजोर है इसलिए वो बदल नहीं पा रहा, उसको ताकत देनी है। और ताकत वो देगा जिसके पास होगी, जो खुद स्ट्रांग होगा, जो खुद पावरफुल होगा वही तो देगा ना। जो खुद ही कमजोर होगा वो दूसरे को क्या ताकत देगा। तो दूसरों को हमारी राय की नहीं, किस चीज की जरूरत है? शक्ति की जरूरत है। बदलना वो भी चाहता है, पर वो कहता क्या करूं, जो करना चाहता जो करना चाहता हूं वो होता नहीं है, जो नहीं करना चाहता हूं वो हो जाता है, क्योंकि संस्कारों के अधीन है। इस वक्त हर व्यक्ति अपने अपने संस्कारों के आदतों का गुलाम है। अब किसी सिगरेट पीने वाले को आप कहो जी सिगरेट मत पियो, तो वो क्या सिगरेट पीना बंद कर देगा? चाहता तो वो भी है मैं ना पीऊं, लेकिन उसको तलब उठती है, उसकी बार बार इच्छा होती है, इसलिए वो पी लेता है। तो उसको ताकत देने की जरूरत है, उसको एम्पावर करने की जरूरत है। Our role in this world is not to control the people, our role is just to empower them. Control करना हमारा रोल नहीं है, हमारा काम है एम्पावर करना। किसी को चेंज करना हमारा काम नहीं है, हमारा काम है उनको मोटिवेट करना, उनको इंस्पायर करना, प्रेरित करना। करे ना करे वो उनकी मर्जी। आज दुनिया में सारे के सारे ह्यूमन बीइंग दूसरों को कंट्रोल करने में लगे लगे हैं या नहीं लगे? लेकिन क्या वो ह्यूमन बीइंग जिसका अपने ऊपर कंट्रोल नहीं है, उसको ये अधिकार है कि वो दूसरों को कंट्रोल करे? हम अपने आप को चेक करते हैं, क्या आज हमारा अपने ऊपर नियंत्रण है? हमारी कर्म इंद्रियां, सेंस ऑर्गन्स हमारा कहना मानती हैं? क्या आज हमारी आंखें हमारे नियंत्रण में हैं? अच्छा, आंखें भी नहीं है। अच्छा, मुंह पे कंट्रोल है? कोई कहे मेरा हंड्रेड परसेंट कंट्रोल है। कई बार ऐसी बात बोल देते हैं, बाद में पछतावा होता है, सॉरी बोलना पड़ता है ताकि झगड़ा ना हो जाए। हम कहते हैं मेरा ये भाव नहीं था, मेरे से निकल गया भाई, माफ कर। क्यों? इसका मतलब मुंह पे कंट्रोल नहीं है। अच्छा, हाथों पे कंट्रोल है किसी का? कभी कभी होता है, कभी कभी गुस्से में हाथ बड़ा काम भी कर जाते हैं।
गुस्से में दूसरे को मार भी देते हैं, गुस्से में क्या-क्या इन हाथों से फेंक देंगे, बर्तन आएंगे बर्तन फेंक देंगे, मोबाइल आएगा मोबाइल तोड़ देंगे, टीवी तोड़ देते हैं कई लोग। और कई लोगों को तो इतना गुस्सा आता है कि घर में रिवॉल्वर हो तो गोली भी चला देते गुस्से में आके। इसका मतलब हाथ भी कंट्रोल में नहीं है। अच्छा, इससे भी ऊपर चीज, क्या मन के ऊपर आपका कंट्रोल है? कोई है यहाँ ऐसा वीर बहादुर जो कहे मेरा मन पे पूरा नियंत्रण है, मेरा मन मेरा कहना मानता है, मैं मन को जहां चलाना चाहूं, जहां रखना चाहूं रह लेता है? है कोई? आज हमारा किसी चीज पे कंट्रोल क्यों नहीं है? क्योंकि मन पे ही कंट्रोल नहीं है। और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट कि हम अपनी पूरी की पूरी एनर्जी दूसरों को चलाने में, दूसरों को अपने हिसाब से चलाने में, कंट्रोल करने में लगाते हैं। जो एनर्जी अपने ऊपर फोकस करनी थी, अपने को सही करने के लिए, वो हम कहाँ लगाते हैं? दूसरों को सही करने में लगा रहे हैं। और ये बात आप पक्की कर लो कि हम इस दुनिया में दूसरों को समझा सकते हैं, दूसरों को ब-, बता सकते हैं, दूसरों को प्रेरित कर सकते हैं, दूसरों को ऑर्डर भी दे सकते हैं जहां आपकी ताकत है, पर दूसरा आपकी बात माने या ना माने, ये किसकी मर्जी है? ये सामने वाले की मर्जी है। ये आजादी आपने दूसरों को देनी है अगर सुखी रहना है, कि दूसरे को जो अच्छा लगेगा वो वही करेगा, जो हमें अच्छा लगेगा वो नहीं करेगा। जब बच्चे छोटे होते हैं तो हमारा कहना मानते हैं, मानते हैं कि नहीं मानते? हम कहते हैं बेटा बैठ जा, बैठ जाता, बेटा खड़ा हो जा, अंकल को नमस्ते कर, पाँव छू, बेचारा मान लेता है, जो कहो कह, सब कुछ कर लेता है। हमें लड़-, लगता है बच्चा बड़ा ओबीडेंट है, कितना अच्छा हमारा घर का चिराग, कितना अच्छा बच्चा है। अब जैसे जैसे वो बड़ा होता है तो एक स्टेज ऐसी आती है कि वो आपका कहना मानने के बजाय अब अपने मन का कहना मानना शुरू करता है, क्योंकि अब उसका ब्रेन डेवलप हो गया, अब वो भी बड़ा हो गया, उसने भी दुनिया की कई चीजें देख ली, तो अब वो आपका कहना नहीं मान रहा। अब आप डिस्टर्ब हो गए कि मेरा बेटा इतना मैंने इसके लिए किया, अब मेरी बात नहीं सुनता।
उस वक्त अपने को समझाना है कि बेटा बात माने तो भी ठीक, ना माने तो भी ठीक। पर हमारी नेचर कैसी बन गई है कंट्रोल करने की। हम कहते हैं कर गलती, जब सजा भुगतेगा ना तो पता चलेगा तुझे, तब मेरे पास आएगा, मतलब फिर मेरे पास आएगा और फिर मेरे अनुसार चलेगा तो मेरे को चैन मिलेगी, मतलब फिर मैं उसको कंट्रोल करूंगी सजा देने मिलने के बाद। मतलब वो आदत मैं छोड़ने वाला या वाली नहीं हूं, मुझे तो कंट्रोल करना ही है। अब उसको बदलना है। आज से ये होमवर्क यहाँ से लेके जाना है कि हम किसी को भी नहीं बदल सकते, हम किसी को भी कंट्रोल आज से नहीं करेंगे, पॉजेसिव नेचर को छोड़ के जाएंगे, किसी के ऊपर ध्यान नहीं देना है, पूरा का पूरा अटेंशन अपने ऊपर देना है। आध्यात्मिकता ये कहती है दूसरों की चिंता करने की जरूरत हमें नहीं है, हमें अपनी करनी है, हमें अपनी पगड़ी संभालनी है। दूसरे ने क्या पहन रखा है वो उसकी मर्जी, वो पगड़ी पहने, टोपी पहने, बाल रखे, कटवाए, जो करना चाहे करे, उसकी आजादी उसकी है, पर मुझे अपनी पगड़ी संभाल के रखनी है। मतलब अपने मन को सही रखना है, अपनी सोच को सही रखना है। अगर रिश्तों को सही करना है तो सबसे ज्यादा रोल प्ले करती है हमारी सोच। हम कई बार बाहर से तो सही निभाते हैं, बाहर से मीठा बोलेंगे, अच्छा व्यवहार करेंगे, लेकिन फिर भी सोचते हैं मैंने इसके साथ इतना किया फिर भी ये ठीक क्यों नहीं होता। होता है ना, बाहर बाहर से हम करते हैं, लेकिन बाहर से अच्छा है पर मन में क्या सोच रख के व्यवहार कर रहे हैं वो रिश्ता बनाता है। क्या मैंने मन से भी सही सोचा या मन में गलत विचार लाके, उसके बुरे के विचार लाके फिर उसको सही बाहर बाहर से मीठा बोल रहे हैं, तो क्या असर होगा? असर होगा। फिर आप में से किसको ये आर्ट आता है कि बाहर से मीठा बोलो, अंदर से उल्टा सोचो? आजकल के लोग बड़े आर्टिस्ट हो गए हैं, अंदर बाहर एक जैसे नहीं होते। कई लोग बड़े सीधे होते हैं, गांव के लोग होते हैं ना, वो जो अंदर है वो बाहर बोल देंगे। बहुत से लोग आजकल चालाक हो गए, बाहर से मीठा बोलेंगे, अंदर कुछ और सोचेंगे। बाहर से कोई मिलेगा, अरे भाई साहब आप तो एकदम स्मार्ट लग रहे हो, हैंडसम लग रहे हो, ये ड्रेस तो आपके ऊपर पूरी जच रही है, और अंदर से क्या सोचेंगे, अरे ये तो कार्टून लग रहा है।
अब बाहर से बोलेंगे कार्टून तो झगड़ा हो जाएगा, इसलिए बाहर से तो ठीक बोलते हैं, पर अंदर क्या सोच के बोलते हैं वो रिश्ता बनाता है। और जैसा आप सोचोगे दूसरे के लिए, दूसरा भी तो आपके लिए वही सोचेगा। हम कहते हैं मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई है रिश्तों में, वो हमें समझते नहीं, हम उन्हें नहीं समझ पा रहे। क्या कारण है? मान लो आप किसी व्यक्ति के घर गए और घर जाने पे आपने बेल बजाई। अब जिस जो घर में था वो कहता आओ आओ, बड़ी खुशी हुई आज आप हमारे घर में आए, वाह वाह, बैठो बैठो। बाहर से अच्छा बोल रहा है, अब अंदर से क्या बोल रहा है? अंदर से सोच रहा है कि बिना बताए आगे, ना टेलीफोन किया ना कुछ किया, अभी मैंने मार्केट जाना था, छत्तीस काम करने थे, कहाँ से आ टपके, अब कैसे इनको भगाऊं, कैसे टालूं, अंदर से ये सोच रहा है। अब वो बाहर से मीठा बोला तो जो आने वाला है वो भी बाहर से मीठा बोलेगा, अरे भाई साहब मैं रास्ते से गुजर रहा था, आपका मकान देखा तो दिल किया कि आज आपके दर्शन कर लूं, इसलिए आज मिलने आ गया। क्यों उसने मीठा बोला? क्योंकि उसने मीठा बोला। अब उसने होस्ट ने क्या किया, उल्टा सोचा। अब वो भी उल्टा सोच रहा है, मन ही मन सोच रहा है कि आज तो काम था इसलिए आ गया, नहीं तो आपकी तो मैं शक्ल ना देखूं। तो आज हम ड्यूल हो गए हैं, डबल हो गए हैं। ये केवल बाहर के लोगों के साथ नहीं, घर वालों के साथ भी यही है, अंदर कुछ बाहर कुछ, इसलिए गड़बड़ हो रही है। अब बाहर से भी अच्छा, बाहर से भी मीठा, तो अंदर से भी सच्चा और मीठा बनेंगे, तभी संबंध अच्छे बनेंगे। और ये जिम्मेवारी दूसरे को नहीं देनी है कि वो ठीक होए, नहीं, वो होए या ना होए, मुझे खुद को ठीक करना है। अगर मैंने खुद को ठीक किया तो दूसरा तो अपने आप मेरे को देख के ठीक हो जाएगा। ये जिम्मेवारी मेरी है। किसी भी रिश्ते में तीन चॉइस होती है, जिसके साथ भी आप रह रहे हैं। एक चॉइस है कि आपकी उसके साथ अगर नहीं निभ रही तो छोड़ दो, नहीं एडजस्ट होते, हम अलग हो जाते हैं, ठीक है। दूसरी चॉइस है कि आप उसके साथ रहो, उसके लिए अच्छा सोचो, उसके साथ एडजस्ट होके चलो, संस्कारों को मिला के चलो, केवल बाहर बाहर से नहीं बल्कि अंदर से भी मिला के चलो, और उसको एक्सेप्ट करो, स्वीकार करो कि हमारा मेंबर है जैसा भी है। और तीसरी चॉइस है, तीसरा विकल्प है किसी भी संबंध में कि रहो तो साथ, लेकिन 24 घंटे कुड़-कुड़ करते रहो, ये तो ऐसा है, ये तो ऐसा है, ये तो है ही ऐसा।
क्या करूं, शादी कर रखी है इसलिए इनके साथ जीवन गुजारना पड़ रहा है, बच्चों के खातिर रहना पड़ रहा है, नहीं तो मैं तो कल का छोड़ देती या छोड़ देता। तो रहेंगे साथ में, लेकिन कौन से तीर मारेंगे एक दूसरे को? दर्द के तीर मारेंगे। रहते साथ रहेंगे, बस कोस कोस के, कोस कोस के, तुम तो ऐसे हो, तुम तो हो ही ऐसे, कह कह के नेगेटिव दर्द के तीर एक दूसरे को मारते रहेंगे और ऐसी फीलिंग के साथ रहेंगे कि जैसे मैं जेल की सजा काट रहा हूं, तुम्हारे साथ रह रहा हूं तो मतलब जेल की सजा काट रहा हूं, मजबूरी में रह रहा हूं। अगर मेरे पास पावर होती, ये बच्चे नहीं होते तो, तो मैं कब से छोड़ देती आप। कहते हैं ना कभी कभी कई कई लोग ऐसा। अब तीन में से सबसे अच्छा विकल्प कौन सा है? दूसरे वाला, कि प्यार से रहो, एडजस्ट से करके रहो, दूसरे को स्वीकार करके चलो कि हर एक अपना अपनी नेचर वाला होता है, हर एक की कुछ खूबियां भी होती हैं, कुछ खामियां भी होती हैं, तो स्वीकार करो और एडजस्ट करो। लेकिन हम कौन सा विकल्प ज्यादा यूज करते हैं? हम कौन सा यूज करते हैं? तीसरे वाला, रहेंगे साथ पर तीर चलाते रहेंगे रोज, खुद भी दुखी दूसरे को भी दुखी करते रहेंगे। मान लो आपको पसंद नहीं है, वो आपसे सही से बात नहीं करता, तंग करता है, ठीक है छोड़ दो, एक विकल्प है। एक है कि स्वीकार करके रहो, और सबसे खतरनाक है रहो साथ और एक दूसरे का इमोशनल अत्याचार करते रहो। तो अब तीसरे वाला तो करना ही नहीं है। अच्छा, फिर एक्सेप्ट करके कैसे रह सकते हैं? हमारी एक्सपेक्टेशंस बहुत हैं संबंधों में ना, जिनके साथ जितना नजदीक का संबंध होगा उससे ज्यादा अपेक्षाएं हैं, ज्यादा उम्मीदें हैं, ज्यादा इच्छाएं हैं, और वो एक्सपेक्टेशंस हमें सुखी नहीं रहने देती। अब एक्सपेक्टेशन रखना नेचुरल है या अननेचुरल? होती है ना एक्सपेक्टेशन, कुछ होती हैं, लेकिन उन एक्सेप्टेशंस को मिनिमाइज करके अगर हम पावर ऑफ एक्सेप्टेंस, स्वीकार करने की ताकत को बढ़ाएंगे तो ज़्यादा अच्छी तरह से रह सकते हैं। मान लो आपका सामने वाला व्यक्ति, वो व्यक्ति जिसके साथ आपकी कुछ ना कुछ प्रॉब्लम रहती है, वो आपसे प्यार से बात नहीं करता, ठीक है, कड़वी वाणी का इस्तेमाल करता है, गलत भाषा यूज करता है। आप कहते हैं इसके किसी ने इसको बोलना ही नहीं सिखा रखा, जब देखो उल्टी बात करता है, जब देखो नेगेटिव बात करता है, ठीक। अब आपकी एक्सपेक्टेशन क्या है कि वो सही से बात करे। अब आपके पास दो विकल्प हैं, दो चॉइस हैं। एक विकल्प है कि आप उस व्यक्ति को जाके कहो कि तुम्हें ऐसे नहीं ऐसे बोलना चाहिए, तुम्हें प्यार से बोलना चाहिए, नंबर वन विकल्प। और नंबर दो विकल्प है कि आप अपने से कहो, अपने को समझाओ कि वो कैसे भी बोले लेकिन तुम्हें ऐसे सोचना है। कौन सा इजी है, कौन सा आसान है? कि मैंने क्या सोचना है, वो क्या बोलता है वो मेरे हाथ में नहीं है, लेकिन उसकी बात को सुनकर मुझे अपने अंदर कौन सी लाइनें पैदा करनी है, कौन सी सोच लानी है, वो तो मेरे हाथ में है, है या नहीं? हमें दर्द कौन कौन सी चीज देती है? मान लो आप घर से निकले, बाहर गए, किसी से मिले बाजार में कहीं पर भी, उसने आपके लिए एक लाइन कह दी। अब वो लाइन आपको दर्द देती है, दुख देती है, चाहे वो इंसल्ट की थी, चाहे कोई उसने तंज कसा, कुछ भी उसने टॉन्ट किया, कुछ भी किया, वो लाइन आपको ट्रबल करती है, या उस लाइन को सुनने के बाद आप अंदर ही अंदर क्या सोचते हैं, अंदर ही अंदर जो पंद्रह बीस लाइनें अंदर अंदर अपने से बोलेंगे वो दर्द देती है। खुद की सोच, खुद की बातें ही दर्द देती है ना, उसकी लाइन दर्द देती है कि अपनी बातें। एग्जाम्पल देता हूं आपको। मान लो कोई आपको कह दे सभा में से उठा के कि देखो ये क्या कपड़े पहन रखे हैं आपने, ये कोई कपड़े हैं, मुझे तो पसंद नहीं। अब आप परेशान हो गए, आपने सुना, अब अंदर ही अंदर आपने कई लाइनें आए, अरे मुझे सबके सामने कह दिया, सबके बीच में इंसल्ट कर दिया, कल मैं नए कपड़े पहन के, नए कपड़े लेके आया हूँ, इतनी अच्छी ड्रेस है, खुद की ड्रेस देखो इनकी कैसे पहने हुए हैं, मुझे कह रहे हैं। तो अंदर ही अंदर वो और उसका दुख बढ़ेगा। और मेरी एक लाइन सुन के अगर वो कहे कोई बात नहीं, इन्होंने जो कहा अपनी पसंद के हिसाब से कहा, पर मेरी पसंद तो वही यही ड्रेस है, मैं तो नेवी ब्लू कलर ही पहनूंगा, मुझे तो यही अच्छा लगता है, तो वो नॉर्मल रहेगा। एक लाइन को सुनकर एक व्यक्ति दुखी हो रहा है, बार-बार उससे दर्द की वाली सोच ला रहा है, और एक व्यक्ति सोचता है कोई बात नहीं, क्या बड़ी बात है, कह दिया तो कह दिया, उसकी अपनी पसंद, मेरी अपनी पसंद। तो इसका मतलब दर्द कौन दे रहा है? अब किसके पास जाना है जब कोई आपको कहे उल्टा सीधा, तो उसको सिखाना है कि क्या बोलना है, या अपने को सिखाना है कि उसकी बात सुनकर क्या सोचना है।
अपने मन को सिखाना चाहिए कि मैं ऐसे भी तो सोच सकता हूँ। उसको ये कहने के बजाय कि तुम्हें ऐसे भी बोल, बो, तुम ऐसे भी तो बोल सकते थे, तुमने ये बात इतने उल्टे तरीके से कही, तुम थोड़े प्यार से कह देते। उसको कहने के बजाय आज से अपने आप को कहना है कि वो कुछ भी कहे, कुछ भी बोले, मैं इस बात को ऐसे भी सोच सकता हूँ जो मुझे दर्द ना मिले। मैंने जरूरी है वही सोच लानी है जो मुझे दर्द दे, वो सोच क्यों नहीं लाएँ जो मुझे सुख दे? ला सकते हैं या नहीं ला सकते? अच्छा, आज हम करते क्या हैं? बहुत दफा हम क्या करते हैं कि अपनी एक्सपेक्टेशंस को दूसरों पे थोप देते हैं। हमें लगता है जो हमें सही लगता है वही सही है, जो मेरी सोच है, मेरे कर्म हैं, जैसे मैं बोलता हूँ, जैसे मैं करता हूँ, वही दूसरों को करना चाहिए। पर क्या ये संभव है? हम दूसरों के लिए क्यों आज अच्छा नहीं सोच पाते? जो संबंधों की बात मैंने कही कि मीठा तो बोलते हैं, व्यवहार भी सही करते हैं, पर सोच सही नहीं पाते, क्या कारण है? कभी सोचा आपने? उसका कारण ये है कि हमारे अनुसार लोग तब सही होंगे, हम उनके लिए तभी सही सोचेंगे जब वो हमारे अनुसार चलेंगे। यही हम चल, इसी कॉन्सेप्ट को लेके चलते हैं। और हमें क्या सही लगता है वो हर एक का अपना अपना स्टैंडर्ड है। एक व्यक्ति गाड़ी चला रहा है सौ अस्सी की स्पीड से, हम कहते हैं अरे बड़ी स्लो चला रखी है, फास्ट चलाओ। एक व्यक्ति 120 की स्पीड से गाड़ी चला रहा है, हम कहते हैं बहुत फास्ट चला रहा है, थोड़ा स्लो करो। मतलब वो कौन सी स्पीड पे चलाए? हम कहेंगे 100 की स्पीड पे चलाओ। हमारे अनुसार कौन सी स्पीड सही है? 100। लेकिन किसके अनुसार? हमारे अनुसार। और हमें लग रहा है यही सही स्पीड है। कोई व्यक्ति बड़ा जल्दी जल्दी काम करता है, हम कहते हैं भाई धीरे धीरे कर, तसल्ली से कर। और कोई व्यक्ति बड़ा स्लो काम करता है, हम कहते हैं भाई थोड़ा फास्ट कर। अब कितना फास्ट कितना स्लो, उसका पैमाना क्या है? जो मुझे सही लग रहा है। और जो मुझे सही लग रहा है वही दूसरा जब करेगा तो मैं उसके लिए अच्छा सोचूँगा। यही होता है ना नॉर्मल। अब हम क्यों हम सबका आज अलग-अलग है, क्यों हम, क्या हम सबकी सोच एक जैसी हो सकती है? क्या हम सबकी सोच एक जैसी हो सकती है? क्यों सबकी अलग-अलग सोच है?
किसी ने कहा था कि आज सोच भी अलग अलग है, खाना भी अलग अलग है। क्या हम सबकी सोच एक जैसी हो सकती है? नहीं होगी। क्यों नहीं होगी? क्योंकि संस्कार अलग अलग हैं, अलग अलग जगहों से सब आए हैं, अलग अलग एनवायरनमेंट में सब रही रहे हैं, तो सब एक जैसे कैसे हो सकते हैं? अब दो विकल्प हैं। एक विकल्प तो है कि हम स्वीकार कर लें कि इस, इस दुनिया में सबकी अपने अपनी सोच है, अपने अपने संस्कार हैं, और एक है कि जो मेरे को सही लग रहा है, जो मेरी सोच है, वही दूसरे की भी होनी चाहिए। दो तरह का है। अब कौन सी रखनी है हमें? हाँ, ये पक्का मानना है कि दूसरा मेरे से अलग है, है और रहेगा, था भी अलग। सारे उंगलियां, पांच उंगलियां कभी एक समान होती हैं? घर में माँ के पांच बच्चे एक जैसे हो सकते हैं? सारे इंजीनियर बन जाएंगे? अरे इंजीनियर बन भी गए तो सारे ही नाइन्टी परसेंट वाले होंगे? सारे ही टॉप करेंगे क्या? सारी बहुएं एक जैसी आएंगी? नहीं, सब वैरायटी है इस दुनिया में। ये स्वीकार करना ही बुद्धिमत्ता है, यही ज्ञानवान व्यक्ति की निशानी है कि हम इस बात को मान लें कि सभी एक दूसरे से अलग हैं। क्यों अलग हैं? क्योंकि सब आत्माएं अलग-अलग यात्राएं पूरी करके हमारे पास आई है, अलग-अलग परिस्थितियों में रही, अलग-अलग वातावरण में रही, अलग-अलग पेरेंट्स के साथ रही पिछले जन्मों में भी, और इस जन्म में भी अलग-अलग सर्कमस्टांसेस में वो रही, इसलिए वो अलग हैं। अब दो आत्माएं हैं जो अलग-अलग यात्रा करके आई हैं, अब आमने सामने हैं और उनके बीच में एक परिस्थिति है, और वो परिस्थिति दोनों को अलग दिखाई दे रही है। एक व्यक्ति को दूसरे का दृष्टिकोण नहीं नजर आता और दूसरे को पहले वाले का दृष्टिकोण नजर नहीं आता। पहले वाला कहता है तुम गलत हो, दूसरे वाला कहता है तुम गलत हो। अब दोनों में से कौन सही? दोनों ही सही हैं। इन्होंने बड़ी अच्छी बात कही, यह समझना पड़ेगा दोनों ही अपनी जगह सही हैं, हम रॉन्ग नहीं हैं, दूसरा भी रॉन्ग नहीं है। उसने जो चश्मा पहना है उसके अनुसार वो सही है, जो चश्मा हमने पहना है हमारे अनुसार हम सही हैं।
Different people will have different type of thinking, पक्का कर लो। जितने लोग उतने विचार होने ही हैं। ये स्वीकार जिसने कर लिया वो खुश है। और सब मेरे जैसे नहीं हो सकते। कैसे हो, ये, ये भी मानना पड़ेगा। क्या मैं जो सही कहूँ वही सही है? कई बार पेरेंट्स को लगता है कि हम सही हैं और बच्चे तो हमेशा गलत होते हैं, इसलिए वो अपनी सोच बच्चों पे थोपते रहते हैं। हमें लगता है आजकल के बच्चे जिस तरह से इनकी सिस्टम चल रहा है वो गलत है, जिस तरह का ये खाना खाते हैं वो गलत, जितने बजे ये सोते हैं रात को वो गलत, जितने बजे सवेरे उठते हैं वो गलत, जैसे कपड़े पहनते हैं वो गलत। क्योंकि हम तो पेरेंट्स हैं, हम तो सही होते हैं। Parents are always right, boss is always right. और बच्चे तो छोटे हैं, इनको तो समझाना पड़ेगा। जिस तरह के उनके दोस्त हैं वो भी रॉन्ग, जिस तरह का वो कैरियर बनाना चाहते हैं वो भी रॉन्ग। 24 घंटे उनके लिए क्या सोचते हैं, ये गलत हैं, ये गलत हैं, ये गलत हैं। अब आप कौन सी एनर्जी बच्चों को दे रहे हैं? हम नेगेटिव एनर्जी भेज रहे हैं, नकारात्मक ऊर्जा। कौन सी? कि तुम गलत हो, तुम गलत हो। अब बच्चा भी सोच रहा है कि गलत मैं नहीं हूं, माताजी पिताजी गलत आप हैं, आपकी सोच पिछड़ी है, आप मॉडर्न नहीं हैं। क्यों ऐसा वो भी सोच रहा है, क्यों आपकी बात सुनना नहीं चाहता? हम कहते हैं बच्चे हमारी बात ही नहीं सुनते। आपके द्वारा कही गई अच्छे से अच्छी बात भी, अच्छे से अच्छी राय भी सुनने वाले को अच्छी क्यों नहीं लगती? कभी सोचा आपने इसके ऊपर? आप तो बड़े प्यार से कहते हो भी ऐसा करो अच्छी बात है, आप उसके भले के लिए भी कह रहे हो, फिर भी वो सुनना नहीं चाहता। धारण करना तो अगली बात, वो सुनना भी नहीं चाहता, क्योंकि आप उसको वो बात डिसरिस्पेक्ट के साथ कहते हैं, आप नेगेटिव एनर्जी के साथ, नेगेटिव वाइब्रेशन के साथ कहते हैं, ये सोच के कि इसको ये तो गलत है, इसको पता नहीं है, मुझे इसे सुधारना है। जिस घड़ी हम दूसरे को रिजेक्ट करते हैं तो रिजेक्शन की एनर्जी नेगेटिव है, वो डिसरिस्पेक्ट की एनर्जी है कि मैं तुम्हें स्वीकार नहीं करता, तुम ठीक नहीं हो। तो फिर वो आपकी बात क्यों सुनेगा? आपकी बात वही सुनेगा जो आपके साथ कंफर्टेबल होगा। कंफर्टेबल तब होगा जब आप उसकी आदत को, संस्कार को एक्सेप्ट करोगे कि भाई तुम भी अच्छे हो, थोड़ा और अच्छे हो जाओ, ऐसे बहुत अच्छे हो। जब उसको दिल से एक्सेप्ट करेंगे कि ऐसा होता है।
हम पहले रिजेक्ट करते हैं, रिजेक्शन की एनर्जी के साथ अपनी बात कहते हैं, इसलिए दूसरा हमारी बात सुनना भी पसंद नहीं करता। अगर आप चाहते हैं कि दूसरा आपकी बात सुने, उसको गौर फरमाए, उस पे चले, तो बेस्ट वे ये है पहले उसे दिल से स्वीकार करो, एक्सेप्ट करो उसकी आदत। आपकी आदतें भी तो लोग स्वीकार करते हैं ना, करते हैं या नहीं करते? जो भी छोटे अच्छी खराब आदतें सब में होती हैं, आपको भी तो कोई ना कोई झेलता है, आपके लिए भी तो कोई ना कोई एक्सेप्ट करके झेलना कह दो या एक्सेप्ट करना पॉजिटिव हो गया। आपको भी तो कोई, आप चाहते भी ये हैं कि मैं जैसा हूं एक्सेप्ट करो। मान लो एक व्यक्ति बहुत बातूनी है, लेकिन दूसरा तो एक्सेप्ट कर लेता है, भाई चलो बोलने दो, बोल रहा है। और एक है उसको वहीं टोक दे, भाई आप बहुत ज़्यादा बोलते हो, कम बोला करो, उसको बुरा लगेगा, फिर तो वो चुप ही हो जाएगा, लेकिन हर्ट भी हो जाएगा। तो एक्सेप्ट करना है और अपनी बात फिर उसको रिस्पेक्ट देते हुए समझानी है। एक तरीका है, मैं आपसे पूछूं, एग्जाम्पल के साथ समझाता हूं कि आप कितने बजे उठते हैं? कितने बजे उठते हैं बहन जी? छः बजे। ये छः बजे उठते हैं। अब मैं इनको डांट लगाऊं कि छः बजे उठते हो, छः बजे को उठने का टाइम है, अरे सूरज सिर पे आ जाता है और हम सारा काम करके उस वक्त ऑफिस तक चले जाते हैं और आप इतना लेट उठते हो, चार बजे उठना चाहिए आपको। इतना सब कहने के बाद मैंने एक लाइन क्या कही कि चार बजे उठना चाहिए, तो ये चार बजे उठेंगे मेरी बात सुन के? क्यों नहीं उठेंगे? क्योंकि मैंने इनकी आदत को रिजेक्ट किया, मैंने इनके लाइफस्टाइल को एक्सेप्ट नहीं करके अपनी बात इनके ऊपर थोपनी चाहिए। इंटेंशन सही थी कि चार बजे उठिए, सवेरे उठिए, लेकिन पहले मैंने इनकी आदत को रिजेक्ट किया। अब मैंने इनकी आदत को रिजेक्ट किया तो ये भी मन ही मन मेरे बारे में सोचेंगे कि आप चार बजे उठते हो, आपको नींद नहीं आती होगी इसलिए उठते हो, हम तो छह बजे उठते हैं, ठीक है अपनी जगह। तो ये बदलना तो दूर, मेरे लिए भी उल्टा सोचना शुरू कर देंगे। और अगर मैं इनको कहूँ कि ठीक है अभी छः बजे आपके हिसाब से अच्छा है उठना, जितने बजे आप, इतना कारोबार है आपके पास, रात को कई चीज़ें संभालनी है, बच्चे भी देखने हैं, छः बजे आपके इस लाइफस्टाइल के हिसाब और मेरे लाइफस्टाइल के हिसाब से चार बजे उठना सही है। लेकिन एक चीज़ है, कभी-कभी ना चार बजे उठ जाया करो, कैसे भी मैनेज करके, बड़ा फायदा होता है। अब मैंने अपनी बात भी रखी, पहले इनकी बात को रिस्पेक्ट भी दिया, तो हो सकता है ये मेरी बात मान के किसी ना किसी दिन चार बजे उठने के लिए तैयार हो जाए।
तो ये तरीका है दूसरे से दूसरे को बदलने का, दूसरे तक अपनी बात पहुंचाने का। पर हम करते हैं उल्टा, हम सीधा ही इंस्ट्रक्शन मोड पे आ जाते हैं, नहीं तुम्हें करना है। और खासकर बच्चों के साथ तो, और पति पत्नी में तो और ज्यादा, मैंने कह दिया बस करना ही है, ज्यादा कंट्रोल करना, अपने दूसरे को अपने अनुसार चलाना। लेकिन एक बात पक्की मान लो कि सब इस दुनिया में अपनी अपनी जगह सही है, कोई गलत नहीं है। ये मन में सभी होगा तब आप एक्सेप्ट कर पाओगे। जब हम मन में सोचते हैं ये गलत है, मुझे इसे ठीक करना है, वो नेगेटिव एनर्जी देता है। आप मान लो सब सही है। जैसे मेरे अकॉर्डिंग आगे बैठना किसी भी प्रोग्राम में ज़्यादा अच्छा है, लेकिन कुछ लोगों के अकॉर्डिंग पीछे बैठना ज़्यादा अच्छा है। वो कहते हैं आगे बैठ के क्या करेंगे, आगे बैठ के किसी ने पूछ लिया तो जवाब देना पड़ेगा, पीछे तो सो जाएंगे, कौन देखता है, पीछे सबसे अच्छा होता है। अब आगे वाला सोचे कि ये पीछे बैठे हैं, ये अजीब किस्म के आदमी हैं, पीछे बैठे हैं, अरे इतना अच्छा लेक्चर हो रहा है, आगे बैठना चाहिए तो सीखता है आदमी, पीछे नहीं बैठना चाहिए। और पीछे वाला सोचे ये आगे बैठे हैं, ये अजीब हैं, पता नहीं क्यों हर जगह आगे आगे आगे, बस आगे, जैसे पता नहीं क्या मिलना है इनको। तो उनको ये अजीब नजर आ रहे हैं, इनको वो अजीब नजर आ रहे हैं। असल में कोई अजीब नहीं है, हम सब अलग अलग हैं। We all are different, variety है। सारे आगे बैठने की सोच वाले होंगे तो यहाँ तो झगड़ा हो जाएगा, सब कहेंगे जी हमें बैठाओ, दूसरे को खींच के भी उठा के मैंने ही बैठना है। इसलिए भगवान ने सबका सॉफ्टवेयर, सबकी प्रोग्रामिंग अलग-अलग कर दी है। किसी को आगे बैठना अच्छा, किसी को बीच जैसे में, किसी को पीछे बैठने, सब अपनी अपनी जगह सही है। सारे ही डॉक्टर बन सकते हैं, सारे हम सोचें भी सबको बनना चाहिए डॉक्टर, फिर सारे बन गए तो बाकी के काम कौन करेगा। हम सोचें कि सबको पढ़ना चाहिए, पढ़ाई लिखाई करनी चाहिए, पढ़ के बड़ा बनना चाहिए, और सारे पढ़ जाएं तो फिर जितने भी स्थूल काम है कोई करेगा ही नहीं, लेबर कहाँ से लाओगे आप। सब कहेंगे जी हम तो कुर्सी दे दो, एक टेबल दे दो, एक कंप्यूटर दे दो, बस वही करेंगे हम। इसलिए कईयों का सॉफ्टवेयर वैसा है, उनको लगता है कि कोई काम सीख लिया जाए, कोई असली में काम किया जाए, तो वो उस लाइन में चले जाते हैं। कुछ सोचते हैं कि पढ़ लिख के थोड़े आराम वाला काम मिल जाए, कुछ कैसे कुछ कैसे, इसी से तो दुनिया चलती है। इसलिए कोई छोटा नहीं, कोई बड़ा नहीं, कोई काम, सबकी अपनी इंपॉर्टेंस है। सबको स्वीकार करते हुए गुड एनर्जी देनी है कि वी ऑल आर डिफरेंट, हम रॉन्ग नहीं हैं, कोई भी रॉन्ग नहीं है। अपनी वजह अपनी जगह चोर भी बेचारा सही है, उसको भी लगता है कि भाई हम अमीरों से लूटेंगे, गरीबों को बांटेंगे, अमीरों ने बहुत पैसे इकट्ठे कर लिए, इस समाज में बड़ी बेइंसाफी होती है, तो वो चोर बन जाता है।
क्योंकि उसका सॉफ्टवेयर वैसा ही है, प्रोग्रामिंग वैसे हो रखी है। तो हर कोई अपनी जगह सही है, हमें स्वीकार करके आगे बढ़ना है और घर को चलाने के लिए प्यार की एनर्जी का इस्तेमाल करना है। आपके अंदर किस किस के पास प्यार के संस्कार हैं? हाथ खड़ा करो। जो प्यार से चलान, घर को चलाना जानते हैं। भाइयों में थोड़े कम लग रहे हैं, बहुत अच्छा। अगर हमारे अंदर प्यार के संस्कार हैं तो इसका मतलब ये होना चाहिए, क्या होना चाहिए? अगर हमारे अंदर प्यार है तो सबके साथ होना चाहिए और हर वक्त होना चाहिए, कभी-कभी नहीं। जब मतलब पड़ा तब तो बड़े प्यारे बन गए, और जब मतलब निकल गया तो फिर असली रूप में आ गए। और सबके साथ इक्वल प्यार होना चाहिए। प्यार का मतलब ये है कि दूसरा अगर हमसे प्यार से बात करे तो, तो प्यार से सब कर लेते हैं, पर अगर मेरे अंदर प्यार के संस्कार हैं तो इसका मतलब है कि दूसरा मेरे से प्यार से बात करे या ना करे, मुझे कैसे बात करनी है? प्यार से बात करनी है। पर हम करते क्या हैं एक्चुअल में? क्या करते हैं कि दूसरा मेरे से जितना प्यार से बात करेगा मैं भी उतना ही प्यार से बात करूंगा। अगर दूसरा मेरे से बात करेगा तो मैं बात करूंगा, अगर उसने मुंह फेर लिया तो मुझे भी क्या जरूरत पड़ी है, मैं भी नहीं देखूंगा। उसने मेरे को नमस्ते की तो मैं भी करूंगा, नहीं तो मैं देखूंगा ही नहीं। इसका मतलब हम क्या करते हैं, क्या दूसरा व्यक्ति डिसाइड करेगा कि मुझे क्या करना है, या मुझे अपना डिसीजन अपने हिसाब से लेना है? जब हम कहते हैं कि जितना वो करेगा उतना मैं करूंगा, इसका मतलब मेरा फैसला कौन ले रहा है? दूसरा। मैंने अपना रिमोट कंट्रोल किसको दे दिया? दूसरे के ऊपर, कि वो जितना चाहे उतना मैं दूंगा, जैसे वो करेगा वैसे मैं करूंगा। ये आदत हमने रिश्तों में भी ले आई, दूसरे को देख के करने की। आपके घर में शादी होती है तो लोग शगन देते हैं, देते हैं, लिफाफा देते हैं आजकल। तो उस लिफाफे को लोग क्या करते हैं, मैरिज के बाद एक डायरी निकालते हैं। उस डायरी में लिफाफे में क्या-क्या निकला, किस किस ने कितना दिया, सब लिखते हैं। लिखते हैं इधर भी क्यों लिखते हो? वो तो उसने दिया आपको, यूज करो। आप लिख क्यों रहे हो? क्यों लिख रहे हो? क्योंकि जब उसके घर में जाओगे, उसकी शादी में जाओगे, तो आप उसका देख के पैमाना कि कितना उसने दिया था उतना ही आप भी लौटाओगे। तो ये बिजनेस हुआ, लेन देन हुआ या प्यार हुआ?
ये तो बिजनेस हो नहीं, बढ़ा के दे तो, तो अच्छा, तो बढ़ा के भी ना दें, आप उसको देख के दें क्यों? आप तो जो आपका पैमाना है, जो आपको सही लगता है वो दो, उसको देख के क्यों दे रहे हैं? इसका मतलब हम उसको कॉपी कर रहे हैं, हम उसको फॉलो कर रहे हैं, हम फॉलोअर हैं, लीडर नहीं है। लीडर अपना रास्ता खुद बनाता है और फॉलोअर अनुयायी वो पीछे पीछे चलेगा, तो आप उनके पीछे पीछे चल रहे हैं। ये तो एक स्थूल बात है, वैसे प्यार से बात करने वाली बात हम दूसरे को कॉपी करते हैं कि उसने मेरे साथ गुस्सा किया तो अब मैं क्या करूंगा, मैं चुप थोड़ी बैठूंगा, मैं भी गुस्सा करूंगा। मतलब मैंने क्या किया, उसको कॉपी, उसकी नकल कर ली। वो गलत करे तो मैं भी गलत करूंगा, वो प्यार से बोलेगा तो मैं भी प्यार से बोलूंगा। मतलब जैसा वो करेगा उसकी नकल मैंने करनी है। तो ये अस-, अच्छी बात है, या हम ऐसा बने कि वो हमारी नकल करे, हम ऐसा बने कि वो मुझे कॉपी करे। मैं इतना प्यार से बोलूं, वो गुस्से से बोले, मैं प्यार से बोलूं, और मेरे प्यार से प्रभावित होके वो अपना गुस्सा छोड़ के वो भी प्यार से बात करने लग जाए, ये बहादुरी है। इसे कहते हैं पावर ऑफ लव, प्यार की शक्ति, कि मुझे उसे तब बदलो, यह है बदलने का तरीका कि वो गुस्सा करे और मैं प्यार से बोलूं। हो सकता है, हो सकता है हम कहते हैं उसने मुझे गुस्सा दिलाया, मैं तो बिल्कुल सही था, वे उसने कैसे गुस्सा दिला दिया, आपके पास तो प्यार के संस्कार हैं, तो आपके प्यार के संस्कार में गुस्से के कहां से आ गए? हुआ ये कि आपने अपने असली संस्कार छोड़ के उसकी बुराई को अपने अंदर ले आए, उसके संस्कारों को अपने अंदर ले आए, उसके प्रभाव में आके, और आप भी गुस्सा करने लग गए। और होना ये चाहिए था कि आपके प्यार का संस्कार इतना मजबूत होता कि उसका प्रभाव सामने वाले के ऊपर पड़ता और वो आपसे प्रभावित होके अपना गुस्से का संस्कार को छोड़ के वो भी प्यार से बात करने लग जाता। तो ऐसा करना चाहिए। कब करेंगे? इस जन्म में या अगले जन्म में? कब करेंगे? अच्छी बातें तो करनी भी तो चाहिए ना, केवल सुननी थोड़ी चाहिए। प्यार से कुछ भी हो जाए प्यार नहीं छोड़ना, सबको जल्दी बांट दो, पहले ही बांट देना चाहिए था। अभी हम ये टॉनिक आपके पास आ रहा है, इस टॉनिक को रिवाइज करेंगे। ये होमवर्क है रिश्तों को मधुर बनाने के लिए। और जो जा रहे हैं कल के लिए सुन लें, कल बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पे बात होगी, पॉजिटिव थिंकिंग के ऊपर, अच्छी सोच से अच्छे दिन।
कैसे दुख भरे दिन खत्म हों और अच्छे दिन आए जो 2014 से आ रहे हैं पर अभी तक आए नहीं। क्यों नहीं आए वो कल आपको बताएंगे कि उसके लिए क्या करना पड़ेगा अच्छे दिन लाने के लिए। तो कल का लेक्चर में सभी आना और अपने साथ औरों को भी लाना। तो सभी अभी आगे हाथ करके ये संकल्प होमवर्क के रूप में लेंगे और जोश के साथ, उमंग के साथ इसे रिपीट करेंगे मेरे साथ। रिश्तों को मधुर बनाने के लिए मुझे दूसरों से खुशी, प्यार या सम्मान मांगना नहीं, बल्कि उन्हें देना है। दूसरों को बदलने या कंट्रोल करने की या सुधारने की कोशिश करने के बजाय मुझे सारा ध्यान खुद पर बदलने पर लगाना है। मुझे मन में बातों को, दर्द को, गुस्से या नफरत को पकड़कर नहीं रखना है।